दोस्तों, आज हम जानेंगे India post payment bank SMS banking के बारे में। दोस्तों, अगर आप India post payment bank use करते हैं तो आप इजीली सिर्फ एक एसएमएस के थ्रू अकाउंट की बैलेंस एंड Mini Statement को चेक कर सकते हैं। विदाउट Ippb मोबाइल बैंकिंग आप एसएमएस बैंकिंग के थ्रू अकाउंट की बैलेंस एंड अकाउंट की Mini Statement को चेक कर सकते हैं। दोस्तों, ये एसएमएस सर्विस को यूज़ करने के लिए पहले आपको एसएमएस बैंकिंग में आपका मोबाइल नंबर को रजिस्टर करना होगा। एसएमएस बैंकिंग में रजिस्टर करने के बाद आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं एंड Mini Statement को भी चेक कर सकते हैं। एसएमएस बैंकिंग में रजिस्टर करने के लिए पहले मैसेज बॉक्स में कैपिटल वर्ड में रजिस्टर लिखिए एंड इस मैसेज को double seven three eight zero six two eight seven three number पे सेंड कीजिए एंड आपको ये message bank register mobile number से सेंड करना, अदर कोई मोबाइल नंबर से सेंड करेंगे तो ये रजिस्टर नहीं होगा। आपके बैंक अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर से ये एसएमएस को सेंड करना होगा। मैसेज सेंड करने के बाद आपको एसएमएस बैंकिंग में आपका नंबर रजिस्टर हो जाएगा एंड बैंक की तरफ से एक कंफर्मेशन मैसेज भी आएगा। अगर आप ऑलरेडी इस एसएमएस बैंकिंग में रजिस्टर है तो ऐसा एक मैसेज आएगा। दोस्तों, अकाउंट की बैलेंस इंक्वायरी के लिए आपको एसएमएस बॉक्स में कैपिटल वर्ड में बी ए एल एल लिख के ये नंबर पे इस एसएमएस को सेंड करना होगा। एंड Mini Statement को चेक करने के लिए आपको एसएमएस बॉक्स में एम आई एन आई यानी मिनी लिख के ये नंबर पे सेंड करना होगा। दोस्तों, इस एसएमएस को सेंड करने के एक मिनट के अंदर आपके बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर पे बैंक की तरफ से बैलेंस इंक्वायरी का एंड Mini Statement का मैसेज आ जाएगा। दोस्तों, इस तरह आप Ippb अकाउंट की mini statement and balance inquiry को एसएमएस बैंकिंग के थ्रू चेक कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.